कुछ बात करेंगे पाकिस्तानी गुलकार Asim Azhar की, जिनका गाना चंद माहिया इन दिनों ट्रेंड कर रहा है यूट्यूब पे और लोग इसको बड़ा पसंद कर रहे हैं। इसके बारे में क्या बताते हैं आसिम, ये जानने की कोशिश करते हैं। इस वक्त मोइन ज़ुबैर हमारे साथ हैं, जिन्होंने गुज़श्ता रोज़ आसिम से कुछ बातें की हैं, क्रिकेट और म्यूज़िक पर खुलकर बातें हुई हैं। आइए आपको भी दिखाते हैं।
हमारे साथ मौजूद हैं Asim Azhar साहब। Asim Azhar की अभी रिसेंटली उनका एक गाना रिलीज़ हुआ है चंद माहिया। इसका टाइटल अगर हम देखें तो लगता तो ये है कि ये पंजाबी गाना होगा, लेकिन ये एक उर्दू सॉन्ग है। Asim Azhar साहब से इस गाने के सफ़र से मुतल्लिक जानते हैं कि आसिम भाई, thank you so much, आपने हमें टाइम दिया। और अगर टाइटल को देखें तो it sounds like a Punjabi song but it's an Urdu song, तो इसकी स्टोरी से मुतल्लिक बताइएगा।
अस्सलाम वालेकुम, thank you for having me. And बिल्कुल असल में बहुत ज़्यादा प्लानिंग नहीं की मैंने इस गाने को बनाने में, तो इसीलिए जब मैं कोरस के ऊपर काम कर रहा था तो चंद माहिया एक ऐसा लफ्ज़ था जो मैं बार बार गुनगुना रहा था। और चंद माहिया हम I think expression Punjabi का ही है, लेकिन प्यार में एक निक की तरह हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बट यस, बाकी गाना उर्दू में ही है। एंड जहाँ तक इसकी स्टोरी की बात है, तो मैं चाहता था कि एक स्ट्रेट फॉरवर्ड लव सॉन्ग के बजाय थोड़ा सा अपने आप को इसमें चैलेंज करूं एंड थोड़ा सा नैरेटिव इसके पीछे मैं अपने लिए एटलीस्ट बनाऊं जब मैं लिख रहा था गाना, कि हो सकता है शायद लिसनर्स तक भी वो बात पहुंचे। और वो कुछ इस तरह का नैरेटिव है कि अगर आप सोचें कि एक कैरेक्टर है जिसको अपनी आज़ादी बहुत पसंद है, वो अपनी ज़िंदगी भरपूर किस्म से जीता है और कमाता है, खर्च करता है, ट्रैवल करता है और प्यार में यकीन नहीं रखता। और दूसरे एंड पे एक ऐसा कैरेक्टर है, एक ऐसी लड़की है जो आके इसको प्यार में और मोहब्बत में यकीन करवाती है। और इस लड़के को पता है कि एक दिन ऐसा आएगा कि मेरी ये आज़ादी टूटेगी, लेकिन वो कमिटमेंट से डरता है। जैसे अक्सर आप देखते होंगे काफ़ी लोग कमिटमेंट से डरते हैं। कमिटमेंट से इसलिए डरते हैं कि उनकी बाकी ज़िंदगी उनको लगता है कि वो एक कंट्रोल और एक बॉक्स में आ जाएगी। तो ये गाना उन्हीं लोगों के लिए है कि डरना भी बुरी बात नहीं है, लेकिन प्यार को भी मौका देना चाहिए, because वैसे भी दुनिया में आजकल प्यार काफ़ी कमी है।
अच्छा आसिम भाई, आपने बड़े छोटे अरसे में इतनी पॉपुलैरिटी गेन की, जो आर्टिस्ट सोच रहा होता है कि मैं किसी उम्र में जाकर वो पॉपुलैरिटी गेन करूँगा, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज़्ज़त से नवाजा। अभी मैं देख रहा था कि गाने के लिरिक्स, गाने की म्यूज़िक कंपोजिशन, म्यूज़िक प्रोडक्शन, सब कुछ Asim Azhar ने ही किया है। तो उम्मीद कर रहे हैं कि चंद माहिया भी जो आपके प्रीवियस गाने हैं उस तरह उस तरह की तरह ये पॉपुलर होगा? और क्या आपकी ख्वाहिश होगी कि प्रीवियस गाना जो मैं काफ़ी सुनता रहा हूँ, जो तू ना मिला, उसके मुकाबले में ये 100 मिलियन व्यूज़ जल्दी क्रॉस कर जाएगा?
देखें जी, एज एन आर्टिस्ट हमारी चाहत तो हमेशा यही होती है, लेकिन हरगिज़ इसके पीछे कभी भी अब स्पेशली अब जाके ज़िंदगी के उस हिस्से में हूँ कि कोई भी चीज़ जिस पे काम करता हूँ उसके पीछे कभी भी कोशिश करता हूँ ऐसी थॉट्स ना हो कि जिससे उनका बनाने का मकसद और नीयत चेंज हो जाए कि ये उससे कम्पीट करेगा, क्योंकि जब वो गाना बनाया था तो वो भी किसी सोच के साथ नहीं बनाया था और मुझे लगता है कुदरत नीयत ही देखती है, तो ये गाना भी इसी नीयत से बनाया है, एक फ्री फ्लोइंग नीयत से बनाया है। अगर वाकई इसके नसीब में उतनी ही मकबूलियत लिखी है तो मुझसे ज़्यादा इस दुनिया में कोई खुश नहीं होगा। और जहाँ तक बात आपने कही कि इस गाने पे सारा मैंने काम किया है, बिल्कुल ऐसी बात है। इसको प्रोड्यूस भी मैंने किया, इसको कंपोज भी मैंने किया, इसको लिखा भी मैंने, लेकिन उसके साथ साथ बहुत बहुत अहम लोग हैं मेरी टीम मेंबर्स जिन्होंने मेरे साथ ये मिल के काम किया है।
बिल्कुल।
ये अगर मैंने प्रोड्यूस किया तो मेरे साथ सुलेमान मेरे बड़े ज़बरदस्त टीम के म्यूजिक प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने मेरे साथ प्रोड्यूस किया है। कंपोज इसको मेरे साथ मेरे टीम मेंबर हसन अली ने किया है। लिखा इसको मैं और मेरे तीन मज़ीद साथियों ने, जिसमें रामेस, अली रज़ा, हसन, मैं सबके नाम इसलिए मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि ताकि उनको भी ताकि दुनिया को पता लगे कि मेरे साथ किस किस ने इस गाने में अपने हुनर के दिखाया मुझे।
आसिम भाई, आपकी प्रेजेंस जहाँ पर भी हो, आप म्यूज़िक इंडस्ट्री में तो नाम रखते ही रखते हैं, लेकिन Asim Azhar का नाम अगर लिया जाए तो क्रिकेट का नाम भी साथ अटैच हो जाता है।
जी
अभी एशिया कप चल रहा है और बल्कि कमिंग मंथ्स में क्रिकेट क्रिकेट ही क्रिकेट होगी हर तरफ। वर्ल्ड कप भी स्टार्ट हो रहा है नेक्स्ट मंथ से। तो आप बताइएगा, एशिया कप में प्रीवियस पाक भारत टाकरा तो जिस तरह का गया वो सबके सामने है। अभी एक और मैच आने लगा है पाकिस्तान इंडिया का, तो क्या व्यूज शेयर करना चाहेंगे उससे मुतल्लिक? क्या आप उसके मुतल्लिक कोई एक्साइटमेंट शो करना चाह रहे हैं?
अभी बिल्कुल मैं एक्साइटमेंट शो करना चाह रहा हूँ, लेकिन वेदर फोरकास्ट जो है ना वो मुझे एक्साइटेड होना ही नहीं दे रहा।
<laughs>
अभी मैं अपने दोस्त के साथ ही बैठा हुआ था और हम 10 तारीख का वेदर फोरकास्ट देख रहे थे कोलंबो की, जिधर पाकिस्तान इंडिया का अगला मैच है, और यकीन करें पिछले मैच से ज़्यादा बारिश के इम्कानात हैं।
हम्म।
और मैं ये उम्मीद करता हूँ, मैं ये सोच रहा था कि I hope
और वो तो वेन्यू Indian officials तो वेन्यू तब्दील, जय शाह जो इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, वो तो वेन्यू तब्दील करना ही नहीं चाह रहे। उनको पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने प्रपोजल भी दिया, लेकिन वो वेन्यू तब्दील करना नहीं चाह रहे। तो अब ये समझें कि जो प्रिडिक्शन बारिश की है तो फिर हमें वो बारिश ही देखनी पड़ेगी, मैच नहीं देख पाएंगे।
Ji, I think कहीं ना कहीं क्योंकि वो भी एक बहुत दुनिया का एक बहुत बड़ा क्रिकेट बोर्ड चला रहे हैं, पीसीबी भी एक दुनिया का बहुत बड़ा क्रिकेट बोर्ड चला रही है। I think कहीं ना कहीं उनके अपने कई रीजंस होंगे, कुछ लॉजिस्टिकल इश्यूज हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, but at the end of the day what matters is कि यार फैंस को जो एंटरटेनमेंट है और जो पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला है वो विटनेस करने को मिले। तो मेरी तो दुआ ये है कि आने वाले एक दो दिन में कोई ऐसा डिसीजन ये लोग मिल जुल के लें कि हमें बस मैच मिले, वरना फिर हम यही दुआ करते रहेंगे अगर ये वाला मैच भी वॉश आउट हो गया कि जी काश अब फाइनल में ही मुलाकात हो, और पता चले फाइनल में भी फिर बारिश होगी, फिर तो हम 27 अक्टूबर का ही वेट करेंगे।
हाँ, 27 अक्टूबर का। अच्छा, ये बताएं, 27 अक्टूबर प्लान में है कि आप उधर जाके मैच विटनेस करें या फिर पाकिस्तान में बैठ के टीवी पर देखेंगे? इंडिया जाने का प्लान है आपका?
I think आजकल पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान से इंडिया जाना और इंडिया से पाकिस्तान आना काफ़ी थोड़ा मुश्किल है लॉजिस्टिकली और वीज़ा इश्यूज की वजह से। लेकिन अगर मुझे कहीं से ही पता लगा कि visas are open and Pakistani spectators are allowed to go and watch the game, तो I think मैं 27 अक्टूबर को अहमदाबाद स्टेडियम का गेट मैं ही खोल रहा हूँ।
बहुत ज़बरदस्त। और आपने क्रिकेट के लिए भी अपने प्रोफेशन के ज़रिए बड़ी खिदमत की है और जो चंद माहिया अब गाना रिलीज़ हुआ है अभी रिसेंटली, मैं देख रहा था, उस पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, लोग कमेंट्स कर रहे हैं, आपको बेस्ट विशेज़ कर रहे हैं। और डेफिनेटली मैं ये प्रिडिक्ट ज़रूर करूँगा, जिस तरह आपने प्रिडिक्शन की है कि वेदर फोरकास्ट जो है 10 जो तारीख का है पाकिस्तान इंडिया मैच का, उसमें बारिश है। आपके गाने के बारे में मैं फोरकास्ट करता हूँ कि इंशाल्लाह ये भी 100 मिलियन व्यूज़ जल्द क्रॉस करेगा और पाकिस्तान का एक पॉपुलर गाना साबित होगा। Thank you Asim साहब, आपने टाइम दिया, कराची से आप हमारे साथ मौजूद थे।
Thank you so much.
और तमाम देखने वालों से ये गुजारिश है कि Asim Azhar के इस गाने को ज़रूर सुने और पाकिस्तान म्यूज़िक इंडस्ट्री के इस सुपरस्टार को ज़रूर सपोर्ट करें।
बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया मोइन, आपने आसिफ से बड़ी ज़बरदस्त बातचीत की है, तो आपने भी चंद माहिया सुनना है।
BOL Entertainment के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।